गर्मी में खाना कम हो जाता है और कोल्ड ड्रिंक्स बहुत ज़्यादा, और ऐसे में जब भी हमें प्यास लगती है मन कहता है कुछ ठंडा मिल जाए, और ऐसे में हम इन सारे ड्रिंक्स को बिना सोचे समझे गटगट पी जाते हैं क्योंकि ये स्वादिष्ट होते हैं और हमें अट्रैक्ट भी करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी भी इसमें लिखे हुए इंग्रेडिएंट्स के बारे में पढ़ा है? अगर नहीं पढ़ा है तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें। अगर आपको समर सीजन्स में कोल्ड ड्रिंक पीना ही है, हेल्दी ड्रिंक पीना है और अपने बॉडी हाइट के अकॉर्डिंग वेट चाहिए और किसी भी बीमारी से बचना चाहते हैं, तो दोस्तों माँ प्रकृति ने हमें summer drinks भी उपहार में दिए हैं, तो क्यों आप उनका प्यार ठुकरा रहे हो? नमस्कार, मैं डॉक्टर योगिता। आज मैं आपको ऐसे मैजिकल ड्रिंक्स के बारे में बताने वाली हूँ जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ही हेल्दी होता है। तो सबसे पहले आते हैं हमारे डॉक्टर गुलकंद जी। गुलकंद बनाने के लिए आपको केवल रोज पेटल्स, मिश्री, इलायची और शहद चाहिए। अब आप सोचेंगे इतनी मेहनत कौन करे, मार्केट से एक रूह अफ़ज़ा का बॉटल ही ले आते हैं। पर दोस्तों क्या आप जानते हैं रूह अफ़ज़ा का जो एक बॉटल है वो आपके शरीर में स्लो पॉइजन का काम करता है। इसके एक चम्मच रूह अफ़ज़ा के सिरप में कम से कम 10 चम्मच शक्कर के बराबर शुगर सिरप होता है, जो आपकी बॉडी के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। इसके साथ ही इसमें हार्मफुल प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जैसे INS 330, INS 211। आपने इसके इंग्रेडिएंट्स में देखा होगा। ये प्रिजर्वेटिव्स हमारे शरीर के जो एसेंशियल एमिनो एसिड्स होते हैं उसको ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं और हमारे शरीर को यह कैंसर जैसे भयानक रोगों की तरफ लेके जाता है। आपने सोचा होगा कि रूह अफ़ज़ा की बॉटल में इतने दिन स्टोर करने से भी ये खराब नहीं होते, क्योंकि ये प्रिजर्वेटिव्स एंटी फंगल और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी इसमें होती है, जिसकी वजह से यह बैक्टीरियल ग्रोथ से उसको बचाता है। यह सारे ड्रिंक्स हमारी बॉडी में चिड़चिड़ापन, थकान, एक्साइटमेंट और न जाने कितनी तरह तरह की बीमारियां पैदा करता है। आजकल इतने सारे अननोन डिसीज आ रहे हैं और इन सब का कारण यही हमारी लाइफ स्टाइल है। साथ ही गुलकंद के इतने सारे बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। गुलकंद के बहुत सारे फायदे होते हैं हमारे शरीर में। यह कभी कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देता। गुलकंद को प्रेग्नेंट लेडीज भी ले सकते हैं। यह नोज ब्लीडिंग में बहुत हेल्प करता है। चेस्ट पेन, पेट में जलन, थकान या जिसकी आंखों की रोशनी कम है वह ले सकते हैं। यूरिक एसिड कम होता है, इससे एंटीबायोटिक का साइड इफेक्ट यह कम करता है। अगर आप गुलकंद लेते हैं तो इसका मैक्सिमम डोज 20 ग्राम होता है। 20 ग्राम से ज्यादा एक दिन में नहीं लेना है आपको। दूसरा ड्रिंक है सत्तू। सत्तू अपने आप में एक नेचुरल ड्रिंक है क्योंकि इसमें भुने हुए चने को पाउडर बनाकर इसे पानी के साथ लेते हैं। पहले इसे रूरल एरिया के लोग लेते थे अपने भोजन के रूप में, लेकिन आज इसे सेलिब्रिटी भी लेते हैं जैसे शिल्पा शेट्टी, आयुष्मान खुराना, क्योंकि उन्हें भी पता है इसके फायदे के बारे में। इसके बहुत सारे फायदे होते हैं हमारी बॉडी में।
100 ग्राम सत्तू में 16 से 20 ग्राम प्रोटीन मिल जाता है और साथ ही यह गर्मी में हमारी बॉडी को ठंडा रखता है। अगर आपको कॉन्स्टिपेशन है तो यह आपकी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है। इसमें काफ़ी अमाउंट में फाइबर प्रेजेंट होता है। इसकी आप रोटी भी बना के खा सकते हैं और इसे आप पानी के साथ भी ले सकते हैं। यह पीने में बहुत स्वादिष्ट होता है। बटर मिल्क यानी कि छाछ। दोस्तों, कुछ लोग डरते हैं कि छाछ लेने से हमारा वेट गेन होगा, लेकिन दूध से छाछ बनने तक के प्रोसेस में इसका फैट लेवल काफ़ी कम हो जाता है, तो इसे आप ले सकते हैं, आपका वेट गेन नहीं होगा। छाछ में सारे न्यूट्रिएंट्स मौजूद होते हैं। यह हमारी बॉडी के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें विटामिन B12 भी काफ़ी अमाउंट में मौजूद होता है। छाछ में काफ़ी अमाउंट में कैल्शियम प्रेजेंट होता है जो कि हमारी हड्डियों के लिए बहुत अच्छा होता है। इवन लैक्टोज इंटॉलरेंस वाले भी इसे ले सकते हैं। यह हमारी बॉडी को हाइड्रेट करता है और जिसे भी लूज मोशन होते हैं उसके लिए छाछ बहुत ही अच्छा होता है। हार्ट पेशेंट 500 ग्राम छाछ रोज ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे छाछ आपको बॉटल वाला या मार्केट वाला नहीं लेना है, घर पर ताज़ी छाछ बनाकर ही पीना है। फिफ्थ मैजिकल ड्रिंक आम का पन्ना, कच्ची कैरी यानी कि सबका फेवरेट। मुंह में पानी आ रहा है ना। बहुत से लोग फ्रूटी, स्लाइस, मैंगो जितने भी आम के प्रोडक्ट्स, जूसेस जो होते हैं वो बाहर से लेते हैं, लेकिन यह हमारी बॉडी के लिए बहुत हार्मफुल होते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि इसमें काफ़ी अमाउंट में प्रिजर्वेटिव्स होते हैं जो हमें बहुत हार्म करते हैं, हमारी इम्यूनिटी लेवल को भी कम करते हैं। लेकिन वही अगर आप आम का पन्ना घर पे बना के पीते हैं तो यह आपकी बॉडी में भरपूर अमाउंट में कैल्शियम, भरपूर अमाउंट में विटामिन सी आपको देता है। साथ ही यह हमारे इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है, हमारे एंटी इन्फ्लामेशन एक्टिविटी को बढ़ाता है। जिसको हीट स्ट्रोक होता है बॉडी में उसे भी यह कम करता है, हीमोग्लोबिन को बढ़ाता है, हाइड्रेशन को बढ़ाता है, डाइजेशन में हमारा हेल्प करता है और इसे डायबिटीज वाले भी ले सकते हैं। आम पन्ना बाहर का लेते हैं तो थोड़ा रिस्क रहता है, इसीलिए घर पे ताज़ी बना के लीजिए, क्योंकि अगर आप बाहर का लेते हैं तो जो जर्म्स होते हैं बाहर के या फिर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो सकता है। नेक्स्ट मैजिकल ड्रिंक्स है जलजीरा। दोस्तों, गर्मी में कई लोगों को एसिडिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो जलजीरा एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है एसिडिटी के लिए। यह हमारे पेट में एसिड कंटेंट को बैलेंस करता है। साथ ही जिनको पीरियड्स में बहुत ज़्यादा पेन होता है वह जलजीरा रोज़ पिए। इसमें काफ़ी अमाउंट में विटामिन सी मौजूद होता है और साथ ही यह हमारे वेट लॉस के लिए भी बहुत अच्छा होता है। अगर कभी भी आपको नोजिया या वॉमिटिंग जैसा लग रहा है तो आप जलजीरा पानी लीजिए, यह उसको कम करेगा। यह हमारी बॉडी को डिटॉक्स करता है क्योंकि इसमें विटामिन सी और आयरन ज़्यादा अमाउंट में होता है। सो नेक्स्ट मैजिकल ड्रिंक्स है हमारा लेमन मिंट कुकुम्बर जूस।
सुनते ही बॉडी में एक ठंडकता आ गई ना, क्योंकि यह बॉडी में सेम इफेक्ट देता है जो आप सुन के ले रहे हो। अगर आप इसको पीते हो तो बॉडी में यह आपको सेम इफेक्ट देता है।
ग्लोइंग स्किन कौन नहीं चाहता? अगर आप भी चाहते हैं तो मिंट क्यूकम्बर लेमन वाटर में आपका स्किन ग्लो कर सकता है। यह आपकी बॉडी को डिटॉक्स करता है क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा अमाउंट में विटामिन सी प्रेजेंट होता है और फाइबर भी प्रेजेंट होता है। बॉडी डिटॉक्सिफिकेशन में भी हेल्प करता है और स्किन को ग्लो भी करवाता है। आजकल बहुत सारे सेलिब्रिटी ब्लैक वाटर यूज करते हैं, आपने देखा ही होगा। इस सारे ब्लैक वाटर में ऐसा क्या चीज मौजूद होता है? अगर आपको ऐसे ही सेम ब्लैक वाटर नेचुरली चाहिए तो आप लेमन, मिंट और क्यूकम्बर का वाटर आप भी पीना चालू कर दीजिए, लेकिन ध्यान रहे इसे एक्सेस अमाउंट में नहीं लेना है, नहीं तो यह बॉडी में टॉक्सिसिटी भी क्रिएट करती है। आपको रिफ्लक्स जनरेट हो सकते हैं, एसिडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है।
नेक्स्ट मैजिकल ड्रिंक्स है हमारा बेल की शरबत। बेल का शरबत लोग बनाने से हिचकिचाते हैं क्योंकि इसे बनाने में बहुत टफ काम करना पड़ता है, लेकिन अगर आपको अपने बॉडी को ध्यान में रखना है तो बेल का शरबत आपकी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है।
बेल का शरबत बॉडी में कूलिंग इफेक्ट देता है। साथ ही जिनको भी लूज मोशन, बॉडी में इन्फेक्शन है जैसे डायरिया है, लूज मोशन ज्यादा हो रहा है तो उसे लेना बहुत ही अच्छा होता है। 200 ग्राम बेल के शरबत में 312 किलो कैलोरी होती है और 4 ग्राम प्रोटीन होता है और 75 ग्राम कार्बोहाइड्रेट होता है और यह vitamin C and fibre rich होता है, तो इसे लेना कॉन्स्टिपेशन के लिए भी बहुत ही अच्छा है।
तो दोस्तों, मेरा यह वीडियो बनाने का मोटिव केवल इतना था कि आपको बाहर के जो कोल्ड ड्रिंक्स बिकती है दुकानों में और हम जो घर में नेचुरली बना सकते हैं उसके बीच का डिफरेंस कितना है और कौन हमारी बॉडी के लिए ज़्यादा सही है। तो कोशिश करिए आप summer drinks में नेचुरल चीज़ों को ही ले, यह आपकी बॉडी के लिए बहुत ही अच्छा है और अमृत पियो, जहर तो बिल्कुल भी नहीं। तो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो इसे लोगों तक ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना। नमस्कार, मिलते हैं हम अपने अगले वीडियो पे। तब तक आप सभी लोग अपना ध्यान रखें।